तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 45 में हमसे क्या पूछा गया है। A 1000 watt heater is used for one hour every day for 30 days, find the cost of electricity if the rate is three rupees per unit. तो यहाँ पे एक 1000 वॉट का हीटर है जो कि यहाँ पे डेली एक घंटे यूज़ होता है और लगातार 30 दिन तक होता है। तो हमें यहाँ पे बताना कि वो यहाँ पे कित-, कितने रुपए की यहाँ पे जो electricity है वो यहाँ पे खर्च कर देगा। अगर यहाँ पे electricity की जो यूनिट है वो यहाँ पे 3 रुपये है। तो करते हैं यहाँ पे सॉल्व। तो हमें यहाँ पे पावर कितनी गिवन है, 1000 वॉट गिवन है। किलो वॉट में चेंज करने के लिए मुझे यहाँ पे इसको 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा। अगर मैं इसको यहाँ पे 1000 से डिवाइड करता हूँ तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा। तो ये हमारा हो जाएगा 1 किलो वॉट हो जाएगा। टाइम कितना गिवन है, 1 आवर गिवन है और 30 डेज के लिए। हमें यहाँ पे कॉस्ट ऑफ electricity निकालना है और जो यहाँ पे यूनिट है वो हमें यहाँ पे कितनी गिवन है, 3 रुपये प्रति यूनिट। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो सबसे पहले जो यहाँ पे एनर्जी कंज्यूम होगी इसका यहाँ पे हम निकाल लेते हैं कितनी एनर्जी यहाँ पे कंज्यूम होगी। एनर्जी कंज्यूम, इसका फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, पावर मल्टीप्लाई टाइम होता है। पावर यहाँ पे कितनी गिवन है, 1 किलोवाट और टाइम हमारे यहाँ पे कितना है, 1 आवर। तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, 1 किलोवाट आवर आ जाएगा। अब हम यहाँ पे कितने दिन के लिए निकालने हैं, 30 दिन के लिए। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 430 डेज। तो 30 डेज में ये हमारे यहाँ पे कितनी एनर्जी कंज्यूम कर लेगा, इसको सिंपल 30 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, 30 किलोवाट आवर यहाँ पे 30 दिन में यहाँ पे कंज्यूम कर लेगा। अब हमें यहाँ पे निकालना है कॉस्ट ऑफ electricity, तो वो भी हम यहाँ पे निकाल लेते हैं, कॉस्ट ऑफ electricity. तो कॉस्ट ऑफ electricity निकालने के लिए हमें यहाँ पे जो एनर्जी कंज्यूम इसने करी थी इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, प्रति यूनिट से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे हमारा आ जाएगा 90 रुपीज़। तो यहाँ पे कितने रुपए खर्च करते गए, 90 रुपये करेगा 30 दिन में खर्च, अगर हम यहाँ पे 1000 वॉट का हीटर डेली यूज़ करते हैं एक घंटे के लिए। तो होप आपको ये वाले क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।